Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone Hey guys, I am back, very interesting video guys, आज इस वीडियो में हम कमपरिशन करने वाले OPPO A3S के साथ सामी Mi A2 Lite Guys, अब सभी जानते होंगे, iPhone X में notch display हम लोगों को देखने मिला था, तब से अभी notch display का trending चल लाएं काफी सारे smartphone company, काफी सारे Chinese company, notch display के साथ smartphone launch करता है तो आशी देख टेंडिंग आ जुगा है, तो guys, पहले फ्लाक्षी smartphone में हम लोगो notch display देखने मिला था फिर mid-range price smartphone में, अभी तो budget smartphone में हम लोगो notch display देखने को मिल लाएं जैसे कि कुछ दून पहले Xiaomi ने लाउंच के था, चाइना में Redmi 6 Pro जिसमें हम लोगो notch देखने को मिल ला था, काफी स्मार्टफोन यहाँ पे, रिसनली लाउंच किये गाए, इंडिये का मार्केट में, ओपो की तरफ से, ओपो A3S जिसमें हम लोगो notch display देखने को मिल ला है, बहुती बेस्ट बाजट स्पाइस में, तो गाइस यहाँ पे, OPPO A3S के साथ, Mi A2 Lite इसलिए कंपरिजन कर रहा हूँ, यहाँ पे Redmi 6 Pro जो चाइना में लांच किये गाए, उसी Redmi 6 Pro को, री मोडल कागे, इसको Android One पोग्रम के साथ, सा सामी Mi A2 Lite इस दोनों स्मार्टफोन को कंपरिजन करूंगा, looks-wise, present-wise and price-wise, बताओंगा, इस दोनों स्मार्टफोन में से कंसा स्मार्टफोन होगा, आपके लिए best choice, और इस दोनों स्मार्टफोन में से कंसा स्मार्टफोन बेस्ट बजट स्मार्टफोन होगा, नोज इस तोनोों स्मार्टफून दनेरीम लुकस्न डिषण के बाड narc Diyes दोनों स्मार्थपून बहुत स्मार्फून होगा झाम। फुल बेजल लेस्ट नॉस्ट्राल का डिस्प्ले मिलेगा और बैक साइड में दोनोई स्मार्फोन आपको फुल कैमेरा सेट अप देखने को मिलेगा बात करेंगे इस दोनों स्मार्फोन के डिस्प्ले के बाढ़ में तो ओपो ए 3S में आपको मिलेगा 6.2 इंच का एक IPS LCD पै पाइंगे तो कईसे यहां पर डिस्प्ले के मामने में पर पापी लंबा चावर आपको डिस्प्ले में देखने को मिलेगा अगार इस्टोनों स्मार्टपोन के चिपसेट रैंबिव के बाढ़ेंगे तो ओपो ए 3S में मिलेगा Qualcomm Snapdragon 450 का chipset जो variant आपको देखने को मिलेगा इन्डे में launch हो चुका है 2GB RAM, 16GB internet storage और एक variant आपको मिलने माला है 3GB RAM, 32GB internet storage तो गाइस बजट के साब से Qualcomm Snapdragon 450 काफी आच्चाप पौसर है And guys, Mi A2 Lite में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 625 का chipset जो variant आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 625 मतलब Mi A2 Lite जो काफी आच्चा होगा और इसमें आपको एक्स्टाइवरें पर देखने को मिलेगा 4GB, 64GB internet storage आपको दोनों स्मार्टफोन में Android 8.1 आउट आप बोक्स और यह आपको Android परसंद देखने को मिल जाएगा अभी बात करते हैं इस तोनों स्मार्टफोन के कैमेरे के बाड़े में तो गाइस ओपो A3S में पीछे की तरह आपको Dual horizontal camera setup देखने को मिलेगा जो sensor आपको मिलने बाला है 13MP with 2MP And guys Mi A2 Lite में आपको मिलेगा पीछे की तरह डूएल camera setup जो sensor आपको मिलेगा 12MP with 5MP तो गाइस रियर कमेरे की साफ से दोनों स्मार्टफोन में अल्मोस्स इमान स्मिलर आपको camera देखने को मिल दाए और फंड कामेरे के बाड़े में बात की तो ओपो A3S में आपको मिलेगा 8MP का फंड का मिलेगा यहां पर में हाइलाइट की चाहिए दोनों स्मार्टफोन का बैटरी तो ओपो A3S में आपको मिलेगा 4250 में बैटरी जो काफी आच्चा आपको पार्टफोन प्रवाइड करेगा और बहुत आच्चा बैटरी सर्विस प्रवाइड करेगा अगर बात करेंगे इस दोनों स्मार्टफोन कंपरेट से कौन साफ़ लेन चाहिए तो लुक्स वाइस बेस्ट होगा मिल जाएगा अभी बात करते हैं इस दोनों स्मार्टफोन के प्राइस के बाड़ में तो ओपो एट्री एस इंडेका मार्केट में लॉंच किया गया है इसका टूजी भी जो सिस्टिंट इंटना स्ट्रोज का प्राइस है इस बाइस के प्राइस के बाड़ में अल्मोस्ट दोनों स्मार्टफोन से में सिमिलर है तो मेरे इस प्राइस में आपको को बेस्ट होगा विए टू लाइट इस वीडियो को देने यह बहुत दो शुकिंगा इस वीडिव पहले बात देख प्लिस करने का बात बेल अगा प्रेस कर दीजे ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपकरऊंगा आप लूद नोटिवेशन पहुच जाएगा तो झाल झाल